Hello, welcome back to OptinX Crypto Daily. और बात करने वाले हैं हम लोग bitcoin के हाफिंग के बारे में और बहुत सारी चीज़ें जो मुझे डिस्कस करनी थी आप लोगों से, लेकिन आप लोग को इस वीडियो के अंत तक तो पूरा आइडिया होने वाला है कि 2024 की क्या सिनेरियो होने वाले हैं। ये पूरा ईयरली मैं प्लान के बारे में बात करने वाला हूँ, क्या होने वाला है। देखिए, एक चीज़ साफ है कि आप जो है इस वीडियो को देखते समय बहुत से निराश हो सकते हैं या फिर कई चीज़ों को लेके बेरिश होते हैं, कई बातें सुन रहे होंगे दूसरों की, कई चैनल्स पर सुन रहे होंगे मार्केट नीचे जाएगी, गिर जाएगी, वो ख़त्म हो जाएगा सब कुछ। तो वो चीज़ें ना देखते हुए आप एक बार इस वीडियो को देखना, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। और आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ Telegram पे जाके ज्वाइन करना, मैं आप लोगों से बहुत सारी वार्तालाप वहाँ पे करता हूँ और बहुत सारी चीज़ आपको बताऊँगा। पहले तो मैं आप लोगों को बता दूँ कि जो हाल आपका है वही मेरे भी पोर्टफोलियो का है, वही ऑल्ट कॉइन्स अपने भी डाउन है, ठीक है। जो भी ऑल्ट कॉइन चैनल पे थे वो भी रेड है। तो सबको यही जानना है कि ऑल्ट कॉइन्स का क्या होने वाला है। तो मैं कुछ कुछ स्टडीज़ देख लेके आया हूँ आप लोग के लिए जो देखना बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है और बात करूंगा उसी के ऊपर। पहले तो छः दिन बचे हैं bitcoin की हाफिंग को लेके, ठीक है। अप्रैल 20 से 19 के बीच में यह हाफिंग होने वाली है, हाफिंग इवेंट जो हमारा होगा। और अभी 988 ब्लॉक्स बचे हैं एज ऑफ now, जब हम बात कर रहे हैं तो 988 ब्लॉक्स बचे हैं। ये ब्लॉक पे डिपेंड करता है, तारीख तो एग्जैक्ट कोई नहीं बता पाएगा, ये एस्टिमेटेड लिख के आ रहा है ना वो इसीलिए, क्योंकि ब्लॉक रिवॉर्ड जैसे ही ब्लॉक जनरेट होते रहते हैं तो जैसे ही ब्लॉक 988 कंप्लीट हो जाएंगे तो हमारा यहाँ पर हाफिंग हो जाएगी, bitcoin के रिवॉर्ड आधे हो जाएंगे। आधे होने का मतलब ये नहीं कि bitcoin की सप्लाई आधी हो जाएगी। बहुत से लोग जो बहुत ही, क्या बताऊं मैं आपको, बहुत ही ये लिटरेसी इलिटरेसी वाली बात हो जाती है कि आप बिल्कुल नॉलेज नहीं है, आप बात कर रहे हो कि सप्लाई आधी हो जाएगी। सप्लाई आधी नहीं होती है, सप्लाई इक्कीस मिलियन ही होनी थी, उसको जनरेट करने का जो मेथड है माइनिंग, माइनिंग के जो रिवॉर्ड हैं हर एक ब्लॉक के बाद जो बनता है वो रिवॉर्ड आधा हो जाएगा, ठीक है। तो अभी जैसे 6.25 कुछ बीटीसी था तो अब 3 पॉइंट कुछ समथिंग हो जाएगा। तो आप यहाँ पर नीचे देख भी सकते हो कि 3.125 बीटीसी अब मिलेंगे खाली। तो कहीं ना कहीं माइनर्स को अब कॉस्ट जो है वो एडजस्ट करनी पड़ेगी। अब इसी वजह से क्या होता है, जनरली हाफिंग के बाद मार्केट उठती है। और आप मेरी बात नहीं मान रहे हो तो मैं आपको अभी स्टडी से बताऊंगा क्यों मार्केट उठती है और इसका रीज़न क्या है। देखिए, जो माइनिंग की कॉस्ट होती है, जो माइनर्स कॉस्ट कर, कर रहे होते हैं, वो एटलीस्ट जब माइन करें तो वो ये तो इंश्योर करेंगे ना कि भाई छः bitcoin पहले मिल रहे थे तो हमारी कॉस्ट हो जा रही थी छः इंटू साठ हज़ार डॉलर मान लो bitcoin था, तो हमारे यहाँ पर तीन लाख साठ हज़ार डॉलर का जो है उनकी अर्निंग हो रही है पर ब्लॉक, ठीक है। तो उसके बाद अगर हम देखें, अगर उनकी सैलरी आधी हो जा रही है लगभग, एक तरह से आप ये देखो उनको रिवॉर्ड जो मिल रहा है वो आधा हुआ जा रहा है, तो कहीं ना कहीं बीटीसी का प्राइस भी तो ज़्यादा बढ़ना चाहिए, वरना माइनर्स माइन करना छोड़ देंगे, ठीक है। और इसी वजह से जो डिफिकल्टी है डिफिकल्टी है वो हल्की हो जाती है, जिससे इजीली लोग जो है माइन कर पाए। और जब माइनर्स बढ़ जाएंगे तो फिर से bitcoin की माइनिंग होने लगेगी। तो काइंड ऑफ ये नेटवर्क इसी तरह से सतोशी नाकामोटो ने बनाया था कि अगर माइनिंग कॉस्ट जो है हमारी वो कम हो रही है, आधी हो जा रही है, मतलब सैलरी जो उनकी है माइनर्स की वो आधी हुई जा रही है, तो कहीं ना कहीं bitcoin के प्राइस को उस तरह से एडजस्ट करना होगा।
और वो जो एडजस्टमेंट है वो बता रही है कि bitcoin का प्राइस मिनिमम अस्सी हज़ार डॉलर के अराउंड होना चाहिए। मेरा गलत भी हो सकता हूँ, मैंने कहीं देखा था पर मुझे एग्जैक्ट नंबर नहीं पता। अस्सी हज़ार से एक लाख डॉलर के बीच में bitcoin का प्राइस होना चाहिए, तब जाके वो एडजस्टमेंट होगा, तब जाके माइनर्स को वर्थ इट लगेगा माइन करना bitcoin को, वरना वो माइनिंग ही ना छोड़ दे। तो कहीं ना कहीं इसी वजह से ड्राइव होता है bitcoin का बिहेवियर। लास्ट टाइम भी यही हुआ था, सबसे पहली हाफिंग यहाँ पे मार्क्ड है हमारे पास, उसको भी मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो बहुत सी चीज़ें जो मुझे आपसे बात करनी है, ठीक है। तो let's go into the video. सबसे पहले हम बात करते हैं हाफिंग की, तो हमने बात कर ली है। हम बात करते हैं मार्केट के स्ट्रक्चर की पहले एक शॉर्ट में, ठीक है। पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बताता हूँ। यहाँ पे इस एरिया को स्टडी करना, ये एरिया था हमारा 18 मार्च से लेकर यहाँ के बीच में 22 मार्च के बीच में, जब हमने एकदम बॉटम बनाया था 59 60 के तक से लेकर 67 के के बीच में। इस एरिया को मैंने ग्रे में इसलिए मार्क किया क्योंकि मैंने यहाँ पर बहुत अच्छी एक एक्टिविटी देखी जो कि थी ये वाली। ये जो रेड एक्टिविटी आपको दिख रही है, I hope कि आपको माउस पे दिख रही हो, ये रेड में आउटफ्लो थे bitcoin के जो ETF में हुए थे। कहीं ना कहीं जो ETF होते हैं उन्होंने यहाँ पर बाइंग की थी इस, इस दौरान, ठीक है। अगर मैं आपको अभी ले चलूँ करंट सिनेरियो में तो आपको कुछ और इंटरेस्टिंग दिखेगा कि रेड यहाँ पर आने लगा, आउटफ्लो अच्छा आ रहा है, ठीक है। फिर दोबारा से यहाँ पर आप देखोगे कि bitcoin में जो ई जी बी टी सी हो गया या फिर ब्लैक रॉक हो गया, ये लोग बाइंग कर रहे हैं, तगड़ी बाइंग कर रहे हैं इस समय, ठीक है। और ये बाइंग कर रहे हैं, इसका मतलब है, इसका प्रमाण है कि वो यहाँ से प्रॉफिट ही लेके जाएंगे मार्केट में, लॉस तो नहीं लेके जाएंगे ना। और वो अपने ब्रेक इवन से नीचे तो नहीं जाने देंगे अपनी मार्केट को, अपने प्रॉफिट को, अपने जो पोजीशन है उसको। तो अब देखिए कुछ चीज़ों के बारे में बात करते हैं, लिक्विडिटी के बारे में। पहले तो लिक्विडिटी किस तरह से कहाँ बैठी हुई है, ये पहली यहाँ पर लिक्विडिटी सबसे ज़्यादा यहाँ पर है 60 के से 59 के, जो मैं बहुत पहले से चिल्ला रहा हूँ, बहुत पहले से बात कर रहे हैं कि ये मार्केट मैक्स आएगी तो यहाँ आएगी, ठीक है। ये बात पहले भी की गई थी, 60 के आए थे वहाँ से बाउंस करके, पर मैं एक बात बोलूँगा कि यहाँ पर लिक्विडिटी अभी भी बची है, ठीक है। तो इस चीज़ को लेके आप ध्यान में रखना, ठीक है। इसको मार्क करके रखो। एरिया, एरिया क्या है, 61,000 डॉलर से लेके 60,000 डॉलर के बीच में 557 bitcoin की लिक्विडिटी आपको देखने को मिल जाएगी। वहीं अगर हम बात करें 62 के की तो वहाँ 129 की, जो कि खास नहीं है लेकिन हाँ फिर भी मार्क्ड है। अब देखो मोटी मोटी लिक्विडिटी कहाँ पर है, वो है पैंसठ हज़ार के अराउंड। अब ऐसा क्यों है, ये प्रीवियस हाफिंग, प्रीवियस साइकिल का टॉप था पैंसठ हज़ार, तो इसीलिए यहाँ पे बहुत सारे ऑर्डर थे। अब कल देखो, कल जब क्रैश आया ऊपर वाली लिक्विडिटी से नीचे वाली लिक्विडिटी पे आया, देखा गौर से, तो यहाँ पे लिक्विडिटी बहुत सारी थी, यहाँ सेलिंग की थी, तो यहाँ से मार्केट गिरी, यहाँ पे आई। अब इस एरिया में बाइंग की लिक्विडिटी थी तो मैंने आपको लॉन्ग की कॉल दी थी और अभी भी आप प्रॉफिट में हो गए। आपने अगर वो कॉल देखी है, हमने Telegram में जो है पोस्ट करके डाली हुई थी लॉन्ग की कॉल bitcoin की कि छियासठ हज़ार से यानी सिक्सटी सिक्स थाउजेंड से सिक्सटी फाइव थाउजेंड के बीच में आप bitcoin की बाइंग कर सकते हो। अभी भी मार्केट sixty seven thousand four hundred चल रही है और गई थी टॉप पे I guess around, यहाँ पे देखो कितना गई थी सिक्सटी, I guess ये मैं सही देख रहा हूँ ना, हाँ ये दिखा रहा है विक किसी 69 के गई थी, I don't know कि ये रियल में गया था कि नहीं, पर 69 तक गई थी, तो विक तो बहुत अच्छी गई थी उसके बाद, ठीक है। तो जिन्होंने लॉन्ग किया उनको समझ में आ गया कि क्यों मैंने ऐसा बोला। अब देखो यहाँ लिक्विडिटी अभी भी थोड़ी बची 362 की, ऊपर 356 की है, ठीक है। इम्बैलेंस है यहाँ पे, हो सकता है दोबारा एक रीटेस्ट मारे, इस तरीके से नीचे आए और फिर से ऊपर भागे। दो वेज हैं। दूसरा वे क्या है, वही वे जो पहले बताया था, दोनों दो जगह लॉन्ग करने की कौन सी है, पहली ये वाली, दूसरी आपकी ये वाली, ठीक है, यानी पैंसठ हज़ार, एक मिनट को ये, ठीक है, ये दो वेज हैं जहां से आप लॉन्ग कर सकते हो। ये हमने लिक्विडिटी बात कर ली, ठीक है। चलो भैया अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट चैप्टर पर। ये हमने बात कर ली कि कहां से आप लॉन्ग करोगे, पैंसठ हज़ार से लॉन्ग करोगे या इकसठ हज़ार से लेकर साठ हज़ार के बीच में लॉन्ग करोगे। इन दोनों के अलावा bitcoin में लॉन्ग की कोई भी एरिया है ही नहीं, ठीक है, कोई भी एरिया नहीं है, ठीक है। अभी बीच में करना भी मत, 67 के कोई भी एरिया नहीं लॉन्ग वॉन्ग करने का। जब मार्केट गिर रही थी तब लॉन्ग बोला था, आपको दिया भी था, अगर तब किया तो ठीक है, नहीं किया तो वेट करना, लिक्विडिटी सबसे ज़्यादा यहाँ पर है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कुछ चीज़ों के बारे में। सबसे ज़्यादा क्रिप्टो में एक्सचेंज में इस जो हमारी ट्रेडिंग वॉल्यूम है बाइनेंस में है, तो मैं बाइनेंस की ही लिक्विडिटी यहाँ पर यूज़ करके बता रहा हूँ आप लोग को चीज़ें, ठीक है। Let's go into the halving data. हम हाफिंग के बारे में बात करते हैं और ऑल्ट कॉइन्स की बात करते हैं। अब जो लोग अभी तक वीडियो में बने हो, बहुत शाबाश, बहुत ज़्यादा धन्यवाद आपका, आप अभी तक बने हुए हो, आप अभी तक सुन रहे हो मेरी बात, मेरी बकवास जो भी आप कहते हो वो चीज़। देखो यहाँ पर कुछ चीज़ें बताना चाहता हूँ। <coughs> पहली हाफिंग bitcoin की 2012 में नवंबर के कुछ महीने में हुई थी, वीक में भी गलत हो सकता है, मार्क्ड हो 26 या फिर इधर 21 वाले में, ठीक है, मान लो यहाँ पे हुई, ठीक है। इसके जस्ट बाद हमें कुछ हफ्तों तक, आप मान लो 20 हफ्तों के अंदर bitcoin ने नेक्स्ट अपना टॉप बनाया था, वो था अराउंड ये वाला जो ये गया था तो टू सिक्सटी सिक्स डॉलर तक का। ये 20 हफ्तों के अंदर ये काम हुआ था, ठीक है, जब हाफिंग हुई उसके 20 हफ्तों में, सॉरी उन्नीस बीस हफ्तों कुछ भी मान लो उसके अराउंड लमसम वही है। उसके बाद अगर हम आते हैं मार्केट में तो हाफिंग पहले यहाँ पे हुई, उसके 2012 के 2012 के 4 साल बाद अगर हम आते हैं तो हमारी नेक्स्ट हाफिंग होती है अराउंड हेयर this way, इस कैंडल में, यानी जुलाई 2017 की कैंडल में, ठीक है। यहाँ पर आप देखोगे कि मार्केट जो है वो यहाँ पर एक रेड कैंडल बनाई थी हाफिंग के उसी वीक में। तो ये जो हाफिंग का वीक है मार्केट गिरी थी, टॉप से गिरी थी 2963 से गिरी थी, ऑलमोस्ट 1800 तक आई थी। और अगर हम टॉप से बात करें तो ये ऑलमोस्ट कितना हो गया, 35-40% था। लेकिन ये तब की बात है जब bitcoin में कोई इंस्टीट्यूशन नहीं था, जब bitcoin सिर्फ एक वॉलेटाइल एसेट था, एक नई करेंसी थी जिसमें लोग गैम्बल करते थे आके, ठीक है। ये उस टाइम में, अभी देखो अभी तो इंस्टीट्यूशन है ना, अभी मार्केट में 40% की गिरावट बहुत मायने रखती है, ठीक है, वो ऐसे नहीं आती है रैंडमली, ठीक है। वो कॉइन्स में, ऑल्ट कॉइन्स में भले आ जाए, bitcoin में नहीं आएगी वो, क्योंकि वो उसके पीछे अभी ब्लैक रॉक वगैरह का हाथ है, ठीक है। तो अब देखो इसके जस्ट बाद हमारे पास नेक्स्ट लोकल टॉप कितने दिन में बना, जब हम कंपेयर करते हैं तो हमारा नेक्स्ट लोकल टॉप बनता है अराउंड उन्नीस हज़ार से बीस हज़ार डॉलर के बीच में, वो बनता है दिसंबर 2017। अब इनके बीच में लाइफ स्पैन या फिर टाइम स्पैन कितना था अगले टॉप में, वो बाईस वीक का था। अगर हम पिछले वी पिछली हाफिंग की बात करें तो पिछली हाफिंग में भी कुछ 20 का हमारे पास आया था, 20 हफ्ते लगे अगला टॉप बनने में, ठीक है, हाफिंग के बाद। फिर उसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट हाफ, तो ये 2016 की बात थी। इसके बाद हम बात करते हैं ये वाला जो हमारा लास्ट आया था वो 11 मई 2020 की वीकली कैंडल में आया था और इसी दिन हुआ था ये, ठीक है। तो इसके बाद मार्केट साइडवेज ही रही थी कुछ कुछ हफ्तों तक। क्या बताऊँ आपको, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट लोग परेशान हो गए होंगे यहाँ पर। देखो ये कुछ हफ्तों तक यहाँ पे मार्केट कुछ किया ही नहीं, 10 हफ्तों तक तो कुछ किया ही नहीं, बोरिंग रही। फिर उसके बाद सडन एक स्पाइक आता है तो नौ हज़ार डॉलर से डायरेक्ट बारह हज़ार डॉलर आता है। फिर उसके बाद उठना स्टार्ट किया। लेकिन अगर मैं आपको पूरा टाइम पीरियड बताऊँ क्या हुआ कि ये जो इस हाफिंग के बाद जो हमारा टॉप बना वो टॉप बना अराउंड अराउंड 48 वीक्स के अंदर, अगर हम बात करें नेक्स्ट पहला टॉप। और अगर हम पहले लोकल टॉप की बात करें तो ये हमारा बना 34 में, और फिर अगर हम 20 को ले लें, 20 कहाँ पे गया, 20 ये वाला था, तो 20 हफ्ते में मार्केट ऊपर तो थी पर उतनी ऊपर नहीं थी जितनी हमें लग रहा है, ठीक है, टॉप नहीं बना था। तो हम अगर टॉप को देखें तो हमारे पास 48 हफ्ते लगे थे, ठीक है, काइंड ऑफ पहले हमारे पास 19 हफ्ते लगे, फिर 22 हफ्ते लगे और इस बार 48 हफ्ते लगे, ठीक है। कहीं ना कहीं हमारे पास एक एस्टिमेशन आ रहा है कि मार्केट इलोंगेट हो रही है। पहली चीज़ आपने नोटिस की, इससे दो ऑब्जर्वेशन निकलती। पहली की मार्केट इलोंगेट हो रही है, यानी हर साइकिल में टॉप बनने तक और टॉप बनने से पहले हाफिंग से टॉप बनने तक जो पूरा टाइम पीरियड है वो खींच रहा है, और वो खींच इसीलिए रहा है क्योंकि ये मार्केट एक्सपोज हो रही है टू द बिग प्लेयर्स, यानी बहुत बड़े बड़े प्लेयर्स हैं। अभी तो बहुत से हॉलीवुड के सेलिब्रिटीज़ में इसमें एंटर किए थे। इस समय ये जो समय था, यह वाला समय था, इस समय हॉलीवुड के सेलिब्रिटीज़ थे इसमें, बहुत से बहुत से बड़े जो फॉरेन के हमारे जो सेलिब्रिटीज़ हैं वो इसमें इन्वेस्ट कर रहे थे। कई लोग जो है bitcoin को प्रमोट कर रहे थे। ये एक टाइम था। फिर इलॉन मस्क का टाइम आया, ठीक है, तो वो भी इसमें थे। उसके बाद अगर हम बात करें नेक्स्ट हाफिंग जो आने वाली है, आप देखो मैं आपको सिंपल दिखा रहा हूँ, आप चार्ट पे आप देख लो, जो रेड रेड मैंने मार्क किया, इस रेड के बाद क्या कहाँ है हम लोग, ठीक। जो सेकेंड हाफिंग आई हमारी वो भी दिखा देता हूँ। इस रेड के बाद कहाँ गए थे हम लोग, कितना ऊपर गए थे, कितना ही ऊपर गए थे, आप देखो कितना ऊपर गए थे, 615% गए थे। इस रेड के बाद देखो मार्केट के नीचे आई थी, नहीं आई नहीं। हाँ भले साइडवेज मोमेंटम बहुत लिया इसने, 10 हफ्ते ले लिए थे, हाफिंग के बाद कुछ हुआ नहीं, 10 हफ्ते लिए, लेकिन मार्केट गई ऊपर ही फाइनल। आपने एक चीज़ नोटिस की, मार्केट नीचे नहीं आई, किसी भी हाफिंग के बाद मार्केट नीचे नहीं आई, मार्केट ऊपर ही गई bitcoin की, ठीक। तो अगर हम प्रीवियस हिस्ट्री को देखते हैं, जो कि T A is all about history, ठीक है, तो हम हिस्ट्री से ही निकालते हैं, चाहे आप इंडिकेटर देख लो या कुछ भी देख लो, हम हिस्टोरिकल चीज़ें देखते हैं, उनको कंपेयर करके अगला प्रेडिक्शन करते हैं। अब देखें तो हमारा जो अगली हाफिंग आएगी वो 15 नहीं 19-20 के अराउंड आएगी, तो इस वीक में बनेगी कहीं ना कहीं। ये जो नेक्स्ट वीक है उस नेक्स्ट वीक में हमारी हाफिंग बनेगी। मार्केट थोड़ा बहुत स्ट्रक्चर किस तरह से बना रही किस हाफिंग के कंपैरिजन में, अगर हम कंपैरिजन करने चले तो हमें लगता है कि मार्केट कुछ इस तरीके का भी बना रही है। देखो इस तरीके से साइडवेज एक रेंज के अंदर फंसी हुई थी, अगर आप गौर से देखो तो ये एक रेंज के अंदर फंसी हुई थी मार्केट, <coughs> एक मिनट, ठीक है, ये देखो फंसी हुई थी। तो काइंड ऑफ इस तरीके का स्ट्रक्चर बना रही है। और अगर हम दूसरों से कंपेयर करें तो इसके बाद इस तरीके का कोई स्ट्रक्चर नहीं है, मार्केट गिरती आ रही थी लेकिन इसमें गिरी नहीं है, हमारी साइडवेज में फंसी हुई है, ठीक है। और पीछे वाले का तो कोई फ़र्ज़ नहीं बनता कि उसको हम कंपेयर करें। तो हमें समझ में आ रहा है कि पिछली वाली की तरह काइंड ऑफ हम कह सकते हैं कि साइडवेज के अराउंड अब भी हैं। और अभी एक जो आर्ग्यूमेंट लोग ला रहे हैं वो ये है, <coughs> सुनिएगा, वो आर्ग्यूमेंट ये है कि ऑलरेडी bitcoin में बहुत अच्छा मूव आ गया यहाँ से, जब से स्पॉट ETF अप्रूव हुआ है, 84% bitcoin पम्प्ड है, तो हो सकता है हाफिंग से मार्केट नहीं उठेगी, ये कह रहे हैं लोग, ठीक, ये लोगों का कहना है कि स्पॉट ETF अप्रूव इस इस एरिया के अराउंड कहीं हो गया था तो अब मार्केट उठेगी नहीं, ठीक। तो ऐसा कहना मेरे ख्याल से बहुत गलत है, बहुत गलत अज्यूम करना हुआ। मैं आपको बताता हूँ इसका रीज़न क्या है। रीज़न क्या है कि स्पॉट ETF के बाद डिमांड आई, ठीक है, मार्केट उठ गई, उठ गई, उठ गई, लेकिन अगर आप कंपेयर करो हर हाफिंग के बाद मार्केट तो उठनी थी ना, रीज़न चाहे जो भी हो, मार्केट तो उठी ना, अपने प्रीवियस एटीएच तक तो जाती है। आप देखो मिनिमम हर हाफिंग के बाद प्रीवियस एटीएच तो मिनिमम गई, तो अभी हमने क्या किया, प्रीवियस एटीएच ही तो आए, ETF अप्रूव होने के बाद भी क्या नया हुआ, हम प्रीवियस एटीएच ही तो आए हैं, अभी अभी हम प्रीवियस इस, इस एरिया के अराउंड ही तो आए हैं ना। तो अभी जो मेन हमारा कैरेक्टर था, जो मेन जो बुलरन है हर, हर हाफिंग के बाद, वो तो हाफिंग के बाद स्टार्ट होती है ना। तो इसमें हाफिंग से पहले अगर रैली हो गई है तो दे आर सेइंग कि ये जो पूरा वो है वो कंप्लीटली रिट्रेस हो जाएगा नीचे, जिससे मैं अग्री नहीं करता, मोस्ट, मोस्ट लाइकली मैं अग्री, अग्री नहीं करता। इसके पीछे रीज़न मैं आपको बता दिया है कि बहुत से इंस्टीट्यूशंस हैं जो यहाँ से लेकर यहाँ के बीच में bitcoin को बाय करके बैठे हैं, ठीक है, वो अपने को नेगेटिव में आने नहीं देंगे क्योंकि उनके होते हैं और उनके और भी दिक्कतें होती हैं, ठीक है, जो बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आप देखोगे कि उनमें होती है, ठीक है। तो ये एक चीज़ है। नेक्स्ट अगर हम बुल मार्केट सपोर्ट बैंड की बात करें ना, तो भाई आप देखो कि बुल मार्केट सपोर्ट बैंड इस जगह टाइम स्पेंड करने से भी उठ ही रहा है। लास्ट टाइम जब मैंने आपसे बात की थी तो 48,000 डॉलर के अराउंड था, अभी 54,000 डॉलर के अराउंड है। तो मैक्स जो बुल मार्केट सपोर्ट बैंड का टच लेने आता है bitcoin, ये तो आपको मैंने बताया हर बुल मार्केट में ये होता है कि जो मैक्सिमम जो सिनेरियो होता है डंप का वो हम बुल मार्केट मान के चलते हैं, तो वहाँ से पच्चीस परसेंट टॉप से होता है। अभी हमने कितना ऑलमोस्ट रिट्रेस कर दिया था, अट्ठारह परसेंट से बीस परसेंट ऑलमोस्ट कर दिया था, ठीक है। अभी हमारे पास ये एक पतली सी रेंज बसी हुई है, इस रेंज से हमें निकलना है। मेरा जो बेट है, मेरा जो पर्सनल व्यू है वो यही है कि हम यहाँ से ऊपर जाने वाले हैं, हाफिंग आने वाली है, माइट भी कि हम कुछ हफ्ते और रेंज करें इस एरिया में, और उसके रीज़न क्या है वो भी बता दूंगा, और ये इस रेंज में क्यों ऑल्ट सीजन आने के चांसेस भी हैं, इसके ऊपर जाने के भी ऑल्ट सीजन के चांसेस है, लेकिन पहले बीटीसी रन करेगा फिर इथेरियम रन करेगा, ये चीज़ याद रखना, ठीक है। अब देखो बुल मार्केट सपोर्ट बैंड ऊपर आना इज अ गुड साइन, क्योंकि जितना ये ऊपर आएगा उतना हमारे पास लेस रिस्क बचेगा कि हाँ मार्केट उससे नीचे नहीं जानी चाहिए। उसके नीचे जाने में मतलब हम एक शॉर्ट टर्म बेयर मार्केट में आ जाते हैं, जैसे यहाँ पे हुआ था, हम बेयर मार्केट में आ गए थे, यहाँ पे इसके ऊपर आते ही बुल मार्केट में आए थे, इसके जस्ट नीचे हम फेक आउट देने आए फिर उसके बाद ऊपर आ गए। जब से हम बुल मार्केट सपोर्ट बैंड को क्रॉस किया हम बहुत ज़्यादा ऊपर है। अगर आप देखो last time bull market support band cross किया वन परसेंट हम सिर्फ bitcoin में अप हैं, ठीक है। तो बुल मार्केट सपोर्ट बैंड तक मैक्सिमम अगर हम 55 के लें और अगर हम कुछ और हफ्ते बिताएं तो ये ना ऊपर आ जाएगा बैंड और यहाँ 59 के के अराउंड भी आ जाएगा, जो हमारा लास्ट जो एरिया था, ठीक है। अब देखिए मार्केट में शांति क्यों बनी हुई है? शांति इसलिए भी बनी हुई है कि जो हाफिंग है किसी को अनसर्टेन लग रही है, सब ये कह रहे हैं कि जो जो मूव है वो रिट्रेस करेगा, वो हाँ नीचे आएगा मार्केट। तो कहीं ना कहीं आप पिछली बार के कुछ ब्लैक स्वान इवेंट्स को अगर ले रहे हो तो गलत बात है, क्योंकि आप देखो ब्लैक स्वान इवेंट्स होते हैं, जैसे यहाँ पर कोविड हुआ, ठीक है, तो कोविड का जो crash आया था वो crash आया, ठीक है, बॉटम भी आप प्रेडिक्ट कर सकते हो, बट आप उससे ये नहीं कह सकते कि सेकंड टाइम पे भी वही आएगा, क्योंकि उसके प्रीवियस साइकिल में आप देखोगे तो उतना crash नहीं आया था, ठीक है, तो चीज़ें उतनी नहीं करती। और दूसरी चीज़ है कि जिस तरह से ये market one trillion trillion dollar market बन रही है, जिसमें bitcoin का खुद का जो मार्केट कैप है वो ट्रिलियन हो रहा है, तो जो वॉलेटिलिटी होती है वो कम होती है, आप समझ रहे हो ना, वॉलेटिलिटी कम हो जाती है। इसको आप चाहे आप अगर फाइनेंस पढ़ते हो तो आपको इसका एक डेफिनेशन है, नाम भी है, ठीक है, तो कंप्रेस होता रहता है रिटर्न। तो आप देखोगे यहाँ पे 20% का जो फॉल है उसमें ही लोगों की हालत खराब हो जाती है जितना ये ऊपर जा रहा है। तो काइंड ऑफ कि अगर इसमें हमें मैक्सिमम जो डंप देखने को मिलेगा वो टॉप से 21, 22 पड़े पर मिलेगा, और ये मैं शुरू से बताता आ रहा हूँ, यहाँ पे 21, 21, 23, 22, यहाँ पे 21% देखने को मिला, यहाँ लॉन्ग भी कराया था मैंने आपको, ठीक है। इस जगह पर मैं अभी भी बुलिश हूँ। मेरा जो मेन जो एरिया मैंने आपको बताया वो यही है कि भाई हो सकता है एक बार ये टैप कर दें हम 59 या 60 के, तो हमारे को एक तसल्ली हो जाएगी कि हाँ यहाँ हमने ले लिया। तो लॉन्ग करना ज़रूर, मैं गारंटी से बता रहा हूँ, यहाँ आए मार्केट तो लॉन्ग ज़रूर करना। पैंसठ के पे खेल सकते हो, लेकिन एसएल के साथ खेलना, यहाँ पे भी एसएल के साथ ही खेलना, ऑफकोर्स वो तो एक रूल है। और ये हमने बात कर ली, ठीक है। हाफिंग के बाद कितना उठ सकते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। एक ऑन एन एवरेज कंपैरिजन अगर हम करते हैं तो आप यहाँ पर देखोगे हाफिंग के बाद, हाफिंग के वीक के बाद हम पिछली बार जो उठे थे वो अराउंड अराउंड 628% उठे थे, ठीक है। और अगर हम उसके पहले करें तो बहुत बड़े बड़े रिटर्न है। वैसे हम पिछले रिटर्न को अगर हाफ भी कर दें, 628 को अगर हम 314 लेते हैं, ठीक, 320 मान लो लेते हैं, और अगर हम यहाँ से देखते हैं, ठीक है, हाफिंग के एरिया के अराउंड से, इस रेंज से भी लेते हैं, ठीक है, तो हमें यहाँ पर तीन लाख डॉलर का, सॉरी, हमें यहाँ तक का टारगेट मिल रहा है अराउंड, ये एरिया रहा हमारा, ये वाला एरिया रहा, ठीक है, <coughs> सॉरी एक मिनट, ये वाला रहा। अगर हम पिछली साइकिल का भी लेते हैं तो हमें यहाँ पर मिलता है 300% का यहाँ पर एक प्रोजेक्टेड प्रॉफिट, और वो हमारा यहाँ पर हाफ करने पर बता रहा हूँ ये दो लाख डॉलर के अराउंड अबव आ रहा है, ठीक है, 200 के के भी अबव आ रहा है, 280 के के अराउंड समथिंग आ रहा है। तो ये इस तरीके की साइकिल है, ठीक है। अगर हम पिछले उससे हाफ भी कर दें, 300% का ही रिटर्न bitcoin में माने पिछले प्रीवियस प्रीवियस से, तो ये तो बहुत ज़्यादा हो गया। और आप लोग कहोगे कि यार ये पॉसिबल नहीं है, बट कुछ भी पॉसिबल है। जब आती है बुल मार्केट तो किसी ने भी एक्सपेक्ट नहीं किया था 10,000 से bitcoin 60,000 चला जाएगा, ठीक। तो कहीं ना कहीं इंस्टीट्यूशन भी यहाँ पर टू थ्री एक्स तो मिनिमम लेके ही जाएंगे। तो अगर हम पैंसठ से ले रहे हैं तो 1,20,000 इज़ नथिंग, ठीक है, हमें वन ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर का टारगेट तो मिलेगा। दैट्स वाई मैंने यहाँ पर एक ब्लैक कलर का लाइन ऑलरेडी ड्रॉ करके रखा है आप लोगों के प्रोजेक्शन के लिए कि 120 के जो है हमारा मिनिमम टारगेट bitcoin का होने वाला है बुल रन का फर्स्ट, ओके।
ये हमारे कंपैरिजन हो गई हाफिंग की, ठीक है। अब मेरे को आपको चीज़ें बतानी है जो इंपॉर्टेंट है, जो आपको सवाल है मेन कि डोमिनेंस के बारे में, ठीक है। डोमिनेंस यानी altcoin, ये आपके ऑल्ट कॉइन्स के लिए सवाल है इसलिए बता रहा हूँ। यहाँ पे तो देखो डोमिनेंस का कोई भी सीन नहीं था, लेकिन हम बात करते हैं यहाँ पर, यहाँ पर क्या हुआ था। यहाँ से स्टार्ट हुआ ना डोमिनेंस का गेम, इथेरियम वगैरह लॉन्च हुए। फिर उसके बाद जब हम देखते हैं डोमिनेंस तो हमें यहाँ पर पहला जो यहाँ पर इस एरिया के अराउंड है, यहाँ पर मान लो देखने को मिला, वहाँ से डोमिनेंस अगले पीक तक गिरी थी। देखो गौर से, हाफिंग से, ठीक है। ये हमारा टॉप बना था, आपको आई होप कि चार्ट क्लीन दिख रहा है। ये टॉप बना था और ये हाफिंग यहाँ कहीं पर हुई थी, ये देखो दिख रही है रेड डॉट में। तो अगर हम यहाँ से देखें चीज़ें तो हमें यहाँ से लेकर टॉप तक की डोमिनेंस गिरती दिखी थी। गौर किया इस बात पे, ठीक। नेक्स्ट आते हैं यहाँ पर, यहाँ पर हाफिंग हुई सेकंड, हाफिंग से कंपेयर करें इस एरिया से, और फिर हम अगला टॉप लें, दैट इज यहाँ पे पहला टॉप बना था पैंसठ के का, और इस एरिया के अराउंड हाफिंग जो हमारी डोमिनेंस थी वो गिर गई थी अराउंड इकतीस से, सॉरी ज़्यादा गिरी थी, और ज़्यादा गिरी थी। लेट मी इसको इंक्रीज करता हूँ, और आप देखिए यहाँ पर 37% की फॉल तो हमें देखने को मिली थी जब अगर हम यहाँ से कंपेयर करें, ठीक है। तो आप इस चीज़ से एक अंदाज़ा लगाओ, हाफिंग के बाद दो बार तो हमारी जो डोमिनेंस है वो गिरी, ठीक है, मार्केट की। अब अगर हम बात करें, ये तीसरी साइकिल है हमारी जहाँ पे ऑल्ट कॉइन्स की प्रेजेंस है, ठीक है। अगर हम बात करें तो डोमिनेंस बढ़ती जा रही है, जैसा हर बार हुआ। पिछली बार देखो यहाँ पे डोमिनेंस बढ़ रही थी, ठीक है, मार्केट गिर रही, डोमिनेंस बढ़ रही, बियर मार्केट में ऑल थ्रू आउट यही हुआ। फिर मार्केट उठनी स्टार्ट हुई तब भी डोमिनेंस उठ रही थी, बट एक टाइम आया हाफिंग का, हाफिंग के बाद देखो यहाँ पर भी हाफिंग, यहाँ पर भी हाफिंग और यहाँ पर भी हाफिंग, और डोमिनेंस उठ रही है, ठीक है। सेम स्ट्रक्चर हो रहा। अगर हम पिछले रिटर्न्स को देखें, 50% यहाँ पे गिर गए थे, यहाँ पे 40% गिरे थे। अगर हम यहाँ से सिर्फ और सिर्फ ये वाला एरिया ले, ये जो रेजिस्टेंस है, ये जो लेवल है हमारा, ये जो क्लियर कर सकते हैं, इस एरिया को भी लेंगे तो हमें यहाँ पर अच्छा खासा एरिया मिलेगा जहाँ तक मार्केट गिर सकती है। और 40% का मतलब भी है कि altcoin, altcoin cycle आपकी बहुत अच्छी आ जाएगी, सॉरी 39% तक का हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये एक एरिया है जो हमारा पहला टॉप, पहला जो है बॉटम होगा। तीस परसेंट का रिटर्न गिरेगा ना तब भी बहुत सही है, क्योंकि हर बार ये कंप्रेस कर रहा है, इसी अकॉर्डिंग मैं तीस परसेंट लेके चलूंगा, fifty percent, forty percent and this is thirty percent. और ये एक सपोर्ट एरिया भी हो गया। मेरे ख्याल से ये टूटेगा, ये बहुत भयंकर टूटेगा और इस बार ऑल्ट्स और ज़्यादा उठेंगे, ये और नीचे जाना चाहिए, डोमिनेंस का एक और लेवल बनेगा, तब जाके बुल मार्केट का टॉप आता है। लेकिन मैं अगर सेफ साइड के लूँ तो इतना मैं लेकर चलूँगा। तो आपको इससे कहानी से समझ में क्या है, क्या मतलब मैं आपको पागल बना रहा हूँ? नहीं, मैं आपको कुछ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ ये कि हाफिंग के जस्ट बाद आप कुछ भी कर लो, आपको 20 दिन, 20 हफ्ते, 30 40 हफ्ते यानी अगले टॉप तक की ऑल्ट कॉइन्स में बढ़ोतरी ही देखने को मिलती है। ये चीज़ समझ आई? <coughs> यहाँ पर बढ़ोतरी हुई थी थोड़े दिन तक, उसके बाद डोमिनेंस बढ़ने लगी जब बीटीसी बहुत तेजी से भागा यहाँ पर। लेकिन ऑल्ट्स जो है वो खाली रुके हुए थे, ब्लीड नहीं कर रहे थे। यहाँ ऑल्ट कॉइन सीजन स्टार्ट हुआ, ठीक है। यहाँ पर देखो गिरे, फिर उसके बाद जब bitcoin ने बहुत तेजी से रैली स्टार्ट करी तो यहाँ पर उठने लगी बीच में डोमिनेंस, ठीक है, लेकिन फिर उसके बाद बहुत तेजी से गिरी पीक बनने तक। तो यहाँ पर क्या हुआ, मार्केट की डोमिनेंस जो है वो उठ रही है, ठीक है, हो सकता है यहाँ से गिरेगी, ठीक है, मार्केट उठेगी फिर उठेगा बीटीसी तो फिर डोमिनेंस उठेगी और फिर उसके बाद बहुत तेजी से नीचे गिरेगी। यही एक प्रेडिक्शन, यही एक जो हमारा प्राइस है, एक्शन है, वो बता रहा है। तो ये चीज़ आपने कंपेयर करी, 1,20,000 तक हमें लगता है ऑल्ट कॉइन्स बहुत ज़्यादा उठ सकते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा गोदागादी मैंने सिर्फ आपको ये चीज़ समझाने के लिए की कि आपके जो ऑल्ट्स बैग हैं those are very good at a very good place <coughs> और हाफिंग से पहले के डंप में आपको अपने बैग्स भरने होते हैं रेदर देन एग्जिट, ठीक है। तो आपको सिर्फ और सिर्फ अपनी स्पॉट होल्डिंग्स को एंटर करना है और अगर आपको टू एक्स वाली पोजीशन बनानी है तो आप टू एक्स वाली पोजीशन भी बना सकते हो विद प्रॉपर एसएल, ठीक है। काइंड ऑफ टू एक्स भी यहाँ पर लिक्विडेट हो रहा है, बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है लोगों को, ठीक है। और अगर हम बात करें नेक्स्ट चीज़ को, जिसके इसके बाद हमें जो बात करनी है, ये मैंने आपको ऑल्ट कॉइन्स का एक प्रेडिक्शन दे दिया। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात करनी है, वो क्या है कि जो हमारे उसको थ्योरी को सपोर्ट करता है। bitcoin में ना यहाँ पर 2024 में एक चीज़ प्रेडिक्ट हुई थी कि ETF जो है bitcoin के बाद इथेरियम का अप्लाई हुआ था और बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्होंने किया था। अगर हम बात करें तो ग्रे स्केल ने अप्लाई किया था, बहुत सारे लोगों ने किया था, ठीक है। तो आप इसमें देखोगे बहुत सारे यहाँ पर नाम है, बहुत सारे नाम है आप देखोगे तो इसमें ना मई 2024 को इथेरियम का ETF आने वाला है, bitcoin की हाफिंग हो रही है, ठीक। एक चीज समझो क्लियरली, जब bitcoin की हाफिंग होती है और डोमिनेंस गिर रही थी, जहां मैं आपको बता रहा था, उसका सिंपल मतलब होता है कि वो इथेरियम से कनेक्टेड होता है ना, यही तो मतलब है ना। यहाँ 2016 में कोई और कॉइन था क्या? नहीं, इथेरियम ही था और बाकी जिंदी जिंदी छोटे मोटे कॉइन थे, लेकिन इथेरियम ही मेन था जो मनी जो है bitcoin से लेता है इस पूरे रन के दौरान, ठीक है। यानी जब ऑल्ट सीजन आता है तो मेन जो पैसा है वो इथेरियम में आया, अभी तक तो यही हुआ है। मेरा जो प्रेडिक्शन वो ये है कि जो इथेरियम का स्पॉट ETF है वो न्यूज़ अगले महीने मई में है, अभी चल रहा है अप्रैल, ठीक। ETF जो bitcoin का है वो यहाँ पर हाफिंग की न्यूज़ खत्म होने वाली है, हाफिंग के बाद bitcoin जो है लोगों के लिए अच्छा स्कार्स हो जाएगा, बहुत अच्छा अच्छा प्राइस एक्शन आपको देखने को मिलेगा। लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है कि अब ETF की एक न्यूज़ बैठी हुई है, वो है इथेरियम का ETF अप्रूवल। SEC जो है करता है नहीं करता वो अलग बात है, लेकिन मई तक हमें इथेरियम में एक रैली देखने को मिलेगी। इसलिए अभी हम स्विच कहाँ पे करेंगे, हम स्विच करेंगे इथेरियम में और उसको चार्ट को हम देखने की कोशिश करेंगे, क्योंकि इंपॉर्टेंट है यार, देखना बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे। इथेरियम क्या कर रहा है अभी 3280 के अराउंड चल रहा है। मुझे लगता है बेस्ट बाइंग जो है वो इथेरियम की होने वाली है और वो इसी रीजन से होने वाली है। उसका रीज़न देख मैंने आपको बता दिया क्या, यहाँ पे स्पॉट में जो है इथेरियम के ETF अप्रूवल्स के चांसेस जो बोले जा रहे हैं पैंतीस परसेंट चांसेस हैं, पर देखते हैं क्या होता है। मेरे ख्याल से उसके आने तक तो यहाँ पर रनिंग होनी चाहिए हमारी। दूसरी चीज़ क्या है, मैंने आपको एक लेवल बताया, वही एक एरिया अभी भी रिस्पेक्ट कर रहा है, इथेरियम में कोई भी टच से मस नहीं हुआ, ठीक है। एरिया क्या था, इकतीस सौ से बत्तीस सौ या पैंतीस सौ के अराउंड, इकतीस से बत्तीस सौ एरिया था वैसे, तो वो एरिया अभी भी रिस्पेक्ट हो रहा है, तो हमारे पास कोई भी यहाँ पर सोचने की बात है नहीं। तो हमारे पास वही एक एरियाज हैं बत्तीस सौ से लेके तीस, तीन हज़ार मान लो, इकतीस सौ मान लो, ठीक है। ये एरिया हमारा मोटा मोटा इथेरियम में बैठा है। जब तक ये एरिया रिस्पेक्ट कर रहा है दैट मीन्स कि इथेरियम रेडी है फॉर अ गुड रन, ठीक। इथेरियम में एक्सपेक्टेड रिटर्न कितना है हमारा, अगर हम बात करें हर साइकिल से, अगर हम हर साइकिल से बात करें तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट इस साइकिल में <coughs> फोर हंड्रेड परसेंट था। इसके बाद बॉटम से अगर हम देखें तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा था चार हज़ार परसेंट, थर्टी सिक्स हंड्रेड परसेंट का था। अगर इसके बॉटम से देखेंगे तो हमें यहाँ पर ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट फाइव थाउजेंड का तो मिलेगा ही, फाइव थाउजेंड का रिटर्न मिलेगा ऑलमोस्ट, ये वाला, ये वाला तो हमें मिलेगा जो कि फोर फिफ्टी फाइव परसेंट है। और इसके रीज़न मैंने आपको बता दी कि यहाँ पे ऑर्डर मिल रहा है, इसके ऊपर भी जाएगा इथेरियम, ऐसा नहीं कि नहीं जाएगा, इसके ऊपर भी जाएगा, बट मैं जो है सेफ साइड के आपको टारगेट्स बता रहा हूँ। वैसे मेरा जो साइकोलॉजिकल टारगेट है वो टेन थाउजेंड का है and that will be very very fair. क्यों? हर साइकिल में इथेरियम ने बहुत अच्छा बवाल जो है किया है, बहुत अच्छे मोमेंटम जो है लोगों को ला के दिए हैं, ठीक है। तो अगर आप देखोगे वहाँ से तो nine sixty percent is nothing as compare to Ethereum. यहाँ से भी टेन एक्स कर सकता है, मतलब बॉटम से एट हंड्रेड से eight thousand, nine thousand, ten thousand dollar तक आराम से इथेरियम जा सकता है। और इसकी रीज़न जो है वो मैंने बता दिया आपको इथेरियम में क्या होने वाला है, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट चीज़ और बतानी है कि जो अभी लिक्विडेशन हुए हैं, जो कल के जो हुए हैं, biggest bitcoin selling block today 1.3 billion का हुआ है। And now we want to see how much IBIT bought. अभी न्यूज़ नहीं आई, लेकिन एक जो ऐसा समय है ना, यहाँ पर आईबिट बाय करता है। आईबिट कौन है? ब्लैक रॉक का जो ETF जो सब्सिडरी है, तो वो यहाँ पर आई बिटकॉइन जो है बाय करता है, ठीक है। तो ये चीज़ आप समझ में रखो कि जो बिटकॉइन में फ्यूचर्स की वजह से जो प्राइस में फॉल आ रहा है, जो डंप हो रहा है, वो उसके दौरान जो आईबिट है वो बाय करने के लिए तैयार करता है, ठीक है। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताता हूँ, क्या बताता हूँ, वो जो मुझे आपको बतानी है वो इंपॉर्टेंट ये है, ठीक। हमारी फंडिंग बहुत हेल्दी है, वीकली की फंडिंग लगा के बैठी है। देखो हम बहुत हेल्दी एरिया पे आ गए हैं, बहुत ज़्यादा, जहाँ हमने लॉन्ग्स वालों को एकदम झंझोर के रख दिया, जितने भी लेवरेज वाले थे उनको हमने ख़त्म कर दिया एक तरह से। यहाँ पे देखो, ठीक है, हम एकदम हेल्दी हो गए, या फिर आप कह लो इस एरिया के अराउंड जहाँ फंसे हुए थे, जब हम बॉटम के अराउंड थे वहाँ पे आ गई है फंडिंग, ठीक है। लास्ट टाइम अगर इतनी फंडिंग देखी गई थी तो वो अराउंड इस एरिया देखी गई थी जो कि पच्चीस छब्बीस हज़ार डॉलर के अराउंड था, ठीक है। तो इतनी फंडिंग पे हम आ गए वापस। यहाँ से रैली करने के लिए मार्केट बहुत रेडी है, बहुत ज़्यादा रेडी, क्योंकि हेल्दी फंडिंग ही चाहिए होती है। अब आपको चाहिए कि मैं लॉन्ग कब करूँ, मेरे लिए परफेक्ट टाइम क्या होगा? आपको फंडिंग चाहिए रेड, ठीक। रेड फंडिंग मीन्स कि बहुत ज़्यादा चीज़ों में लोगों जो नेगेटिव वाले हैं, शॉर्ट्स वाले, वो पे कर रहे हैं funding fee to the longs one, ठीक है। वो यहाँ पर मार्केट को नीचे ही चाह रहे हैं, जैसे यहाँ पे हुआ था और मार्केट बहुत तेज़ भागी थी। अगर ये फंडिंग हेल्दी तो है ही, यहाँ से भी भाग सकती है, बट आपको रेड में मिलती है और बुल मार्केट चल रही है तो बहुत बढ़िया एरिया होता है बाय करने का, ठीक है। बहुत बढ़िया एरिया इसीलिए क्योंकि जो है लोग शॉर्ट कर रहे हैं मोर देन लॉन्ग्स और मार्केट जो है ओवरऑल एक बुल मार्केट में, ठीक है। इसका मतलब कंफर्म नहीं कि आप हमेशा प्रॉफिट में रहोगे, बट जनरली इसका एक संकेत ये होता है कि लोग शॉर्ट्स में फंसे हैं, उनको ट्रैप करके मार्केट ऊपर भाग सकती है। सीवीडी की बात करते हैं, सीवीडी गिरती आ रही थी, यहाँ तक गिरी, यहाँ तक गिरी, बट जब bitcoin का ETF अप्रूव हुआ, यहाँ देखो ब्लैक रॉक या फिर इन सब की बाइंग की वजह से आप देखो स्पॉट में क्या डिमांड आई है bitcoin की। आप देखो सीवीडी जो स्पॉट का है वो बहुत बड़ा है, तो कहीं ना कहीं जो स्पॉट में जो डिमांड थी, जब जो लोग कह रहे थे कि ये जो पूरा मूव है ये स्पॉट से नहीं आ रहा है, मार्केट उठ रही है तो ये खाली फ्यूचर्स वाले उठा रहे हैं, लेकिन हमें मूव मिलना स्टार्ट हो गया जब ETF अप्रूव हुआ, तो उसके बाद हमें मूव मिलना स्टार्ट हो गया था एक्चुअली, ठीक है। तो उसी वजह से मार्केट यहाँ पे हेल्दी ही कही जाएगी, ये कोई फेक मार्केट नहीं है, यहाँ पे लोग स्पॉट में बाय कर रहे हैं इसीलिए मार्केट उठेगी, ठीक। और मैं अभी दावे के साथ कहता हूँ कि यहाँ पे आपको रुला ज़रूर रही है स्पॉट में, आपके ऑल्ट कॉइन्स की लेवरेज में या बहुत सारी चीज़ों में, पर जो आपकी पोजीशंस है वो उठेंगी, बहुत तेज़ी से उठेंगी और यहाँ से अनइमेजिनेबल जो रिटर्न्स आपको ला के देंगी, ठीक है। पहली चीज़ तो और क्या बात करनी थी वो भी बात कर लेता हूँ। bitcoin के वॉलेटों का इनफ्लो और आउटफ्लो की बात करते हैं। तो यहाँ पर अब देखो इस महीने यानी फरवरी से जब से हम यहाँ पर आए हैं ऑलमोस्ट 55 के यहाँ तक जब भी, तो आउटफ्लो बहुत ज़्यादा हुआ है। आप देखो आउटफ्लो कितना ज़्यादा हुआ है, ठीक है। यहाँ कल भी हमें आउटफ्लो देखने को मिला 12 अप्रैल को, ठीक है, उसके पहले भी देखने को मिला। यहाँ पर बहुत अच्छी विक थी जो मार्केट गिरी थी, तो यहाँ पर भी आउटफ्लो देखने को मिला। आउटफ्लो बहुत ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। रेड जो आपको दिख रही है ना कैंडल, ये बाइंग हो रही है, ठीक है। तो काइंड ऑफ <coughs> इनफ्लो की वजह से आप आउटफ्लो को यहाँ पर देखो, आउटफ्लो कितना ज़्यादा हुआ है, ठीक है। आउटफ्लो यहाँ भी बहुत था बॉटम के अराउंड, जब आप मार्केट एकदम गिरी हुई थी, ठीक है, तो वहाँ पे भी हमें आउटफ्लो देखने को मिला था। तो काइंड ऑफ ये भी एक पॉजिटिव साइन है जो आप देख सकते हो, ठीक है। अनसर्टेनिटी ओवर ETF अप्रूवल, इसके बारे में बात करी थी मैंने अभी कि 35% चांस बोल रहे हैं कुछ लोग, कुछ लोग ये भी बोल रहे हैं नहीं बोल रहे हैं कि नहीं होगा अप्रूव, तो वो देखा जाएगा, बट मेरे ख्याल से वहाँ तक की रैली आपको देखने को मिलेगी अच्छी। एक और चीज़ के बारे में मुझे बात करनी है, वो है पाई साइकिल टॉप इंडिकेटर। उसके बारे में बात इसलिए भी कर रहा हूँ क्योंकि देखो जनरली क्या होता है, पाई साइकिल को क्रॉस करने के बाद हमें bitcoin में एक अच्छी बुलरन देखने को मिलती है। यहाँ पे देखने को मिली, यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर कौन सा था हमारा, I guess यहाँ पे कोविड क्रैश आया था, I guess if I am not wrong, यहाँ पर, ठीक है। एक जगह पर हमें यहाँ पर फेलियर देखने को मिला, बाकी जगह पे हमें टॉप पे मार्केट अच्छी रैली करती हुई दिखी, ठीक है। इसके ऊपर क्लोजिंग भी तो नहीं हुई थी, ठीक है। यहाँ पर क्लोजिंग हुई, यहाँ पर क्लोजिंग हुई, रिटेस्ट हुआ, मार्केट उठी। यहाँ पर आप देखो पाई साइकिल के जस्ट हम लोग करीब आ चुके हैं, तो यहाँ पर भी चांसेस है हाईली कि हम यहाँ पर ऊपर ऊपर भागने वाले हैं। और सपोर्ट कहाँ चल रहा है, सपोर्ट बैंड अभी चल रहा है अराउंड अराउंड 54 के अराउंड या फिर 67, 54,000 डॉलर के अराउंड, तो वो भी एक अच्छा जो सपोर्ट है, ठीक है। और अगर हम बात करें और भी चीज़ों के बारे में तो हमारे पास एक और चीज़ है जो हम देख सकते हैं। एम वी आर वी स्कोर जो है bitcoin में वो हमें मीन वैल्यू से बताता है वर्सेस रियलाइज वैल्यू से, रेशियो होता है। और अगर हम देखें तो उसमें बाइंग हमें ग्रीन में मिलती है और अच्छी खासी जो रेड है वो ऊपर है, तो हमें वहाँ तक का अभी भी कोई भी पीक नहीं मिला। लास्ट पीक में हमें यहाँ पर 6.95 का टॉप पे मिला था, sixty, sixty five thousand dollar पे थे। अभी M V R V ratio two point four three पे ही चल रहा है एंड that is saying कि हम यहाँ पर अभी मिडल पे है, कहीं भी नीचे नहीं है, ना बाइंग पे ना सेलिंग पे। अभी हम in a way of bull market है। एक इंस्टेंस आपको दिखेगा जहाँ पे गड़बड़ हुई थी, जब हम यहाँ पे नीचे आए थे, ये अराउंड हुआ था दो हज़ार उन्नीस के अराउंड जब मार्केट उठी थी और एम वी आर वी यहीं से गिर गया था 2.93 या 3 से, वहाँ से गिरा था, लेकिन दोबारा ग्रीनरी में आया और दोबारा आपको बाइंग का चांसेस हुआ, लेकिन उतनी एरिया में नहीं आया था जितनी यहाँ पहले बॉटम बनाया था। तो काइंड ऑफ कहने का मतलब ये है कि M V R V ratio जब तक आपका यहाँ इस लाइन से नीचे है, यानी 3 से नीचे है, तो आप यहाँ पे बाइंग अभी भी कर सकते हो, bitcoin में ही बता रहा हूँ, ठीक है, या ऑल्ट्स में जिसमें भी करना है, और आप टॉप में सेलिंग कर सकते हो जब हमें यहाँ पर कुछ ना कुछ, अब देखो एग्जैक्ट नहीं है, एम वी आर वी की लाइन भी यहाँ पर नीचे गिरती आ रही, तो कहीं ना कहीं बहुत सारी चीज़ें कंबाइन करनी पड़ेंगी टॉप को प्रोडिक्ट करने के लिए, और वो ही काम मैं करने के लिए रेडी हूँ, वही चीज़ करने के लिए रेडी हूँ। तो अभी यहाँ पर देखो तो एम वी आर वी ratio में भी बहुत स्कोप है, इतना स्कोप तो ऑलमोस्ट है कि यहाँ से उठ सकता है, ठीक है। तो अभी यहाँ 7 जाने के, के बजाय अगर मैं 5 का भी मीन लेकर चलूँ तो हमें यहाँ पर अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिलेगा bitcoin के प्राइस में, और वो चीज़ हमें देखने को भी मिलेगी, ठीक है, आने वाले टाइम के अंदर। तो ये एक चीज़ें थी जो मैंने आपके साथ डिस्कस करी, मैंने हर चीज़ आपको बताई कि कैसे इंस्टीट्यूशन फंडिंग जो बहुत हेल्दी है, कैसे यहाँ पर bitcoin में जो हाफिंग के बाद प्राइस उठता है, हाफिंग आने वाली एक हफ्ते के अंदर bitcoin साइडवेज जा सकता है। एक चीज़ समझो, bitcoin गिर भी सकता है हल्का फुल्का, हो सकता है इस मार्केट में हम हल्का फुल्का गिरे 59 के तक, 54 के तक आए, बट एक चीज़ समझो, the market is ready and you have no idea कि हम कितना ऊपर जाने वाले हैं, ठीक है। हमें यहाँ पर लिक्विडेशन इवेंट से बचने के लिए कुछ चीज़ें, कुछ मिस्टेक से लर्न करना पड़ेगा। एसएल जो है वो हमें यहाँ पर लगा के रखना है, कोई भी लेवरेज पोजीशन छोड़नी है और स्पॉट में जो है अपने आप को शिफ्ट करना है। That is all from my side. I hope आपको कुछ सीखने को मिला, कुछ भी सीखने को मिला तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। I will see you guys in the next video. I will see you guys in the next video. Till then bye bye.